स्वागदे दोस्तों आप सभी को टिकिराच यूटुब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने औड़ी, samsung klex T, m30, या फिर किसी भी samsung mobil में ये आपका network का problem आ रहा है, network आपका रहा है, network शोर नहीं होता है, या फिर network से related अपका जितना भी problem है, उसे आप कैसे fix कर सकते हैं, इस वीडियो में में आपको step-by-step guide बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बनी रही episódio को साथ है, और स वे शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर क्या होता है कि हमें बहुत बार क्या होता है कि हमें अपना samsung mobile पे network शो नहीं होता है network वहीं से काम नहीं करता है वोल्टी सपोर्ट नहीं करता है और हम जब call करते तब call connect सही से नहीं हो पाता है तो यहां पे network से related बहुत सारा problems जो हमें अपने Samsung mobile में देखने के लिए मिलता है तो दोस्तों इसे solve करने के लिए मैं आपको यहां पे कम से कम 3-4 solution बताऊंगा जिसके मदद से आप अपना problem को definitely solve कर सकते हैं देखे दोस्तों सबसे पहले तो आपको जाना है अपने mobile का settings पे settings पे चले जाएगा उसके बाद में आपको सबसे पहले connection का option मिलेगा connection के ओपर click किज़ेगा और यहां पी आपको sim card manager मिलेगा उसके ओपर click किज़ेगा और यहां पे यह आपका dual sim है तो जो भी sim में आपको problem आ रहा है वह sim के ऊपर आप simply click कर लीजीगा अब क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहां पे आपको network mode का option दिखाए देगा यह network mode के ऊपर आपको click करना ठीक है और यहां पर आपको काफी सारा option दिखाई दे रहा है जिसके आप देख सकते हो LTE 3G 2G Auto Connect, 3G 2G LTE Only, तो यहां पर आपको select करना है LTE 3G 2G Auto Connect, ठीक है, तो यह आपको connect करके रखना है, यदि आप 3G 2G connect करके रखते हो, तो आपका mobile यदि वोल्टी है, तो क्या होता है कि आपका यहां पर network सहीशे काम नहीं करेगा, तो आपको यहां पर LTE 3G 2G Auto Connect select करना है, उसके बाद में simply आप वापस चले जाएए, और वापस बेक जाने के बाद में दोस्तों, यहां पर आपको क्या करना है, और एक बार आपको वापस चले जाना है, और यहां पर आपको जाना है द दोस्तों आपको फिर से connection पर जाना है, और connection पर जाने के बाद आपको दुबारा से mobile network पर आना है और यहां पर दोस्तों आपको network operators दिखाए जा रहा है, simply यहां पर क्लिक किजगा, और दोस्तों यहां पर आपको दो option दिया जाता है आपका network की यूज़ करने के लिए, ठीक ह network करने के बाद में कुछ देर बाद जो है आपका network चला जाएगा और दुबार से आजाएगा, ठीक है, तो उसके बाद में आपका problem solve हो जाना चाहिए, यदि आपका already automatically है, तो आप manually select किजगा, manually select करने के बाद में आपका mobile जितना भी नजदी कि आपका tower है, वो यहां पर detect कर रहता, लेकिन कुछ देर के लिए आप अपने home network में वो इस्तेमाल कर सकते है, तो दोस्तो यह आप यहां से आपके इसाप से कर सकते है, अभी हम back चले जाते है, दोस्तो यह दो करने के बाद में आपका problem definitely solve हो जाए, बाइचेंस यह नहीं होता है, तो दोस्तो मैं आपको suggest क करूँगा कि एक बार आप जो है अपना mobile का network में जाके SIM card में चले जाए और SIM card को एक बार आप बंद कर दीजेगा, ठीक है, आपका SIM card को एक बार आप यहां पर बंद कर दीजेगा, तो यह बंद करने के बाद में mobile को एक बार switch off कीजेगा, और आपका SIM का holder connector वो से आप eject करके SIM card को एक बार निकालिए और दुबारा गुसा के आप यहीं पर आके SIM को enable कीजेगा, आपका problem solve हो जाना चाहिए, ठीक है, यह तीन solution करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए, by any chance दोस्तों यह दिए आपको फिर भी network से related problem आ रहा है आपके mobile में, तो simply आप अपने mobile का settings प पे बचाहिए, जो कि यहां पे आपको मिलेगा, यहां पर लास्ट सेख उप्शन बचाहिए, जो कि यहां पे हमें software update करने का option दिया गया, software पे चले जाएए, और software update पे चले जाने के बाद में, download and install या फिर last update यहां पर download and install पर click कीचेगा और यहां पर आपका जो है software update चेक होगा ठीक है कभी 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 क्या होता है कि हमारे अपने handset पर क्या होता है कि हमें problems निकल जाता है तो इसलिए company जो है network से related काफी कुछ नया लाता है काफी कुछ नया feature लाता है थाकि हमारा network सही से क कर पाए तो इसलिए यह आपका system आपको update मांगता है तो आपको यहां पर update कर लेना है क्योंकि मेरा यहां पर अपडेटेट है तो मुझे updated करने का जरूरत नहीं है ठीक है यह आप कर सकते हैं दोस्तों और दोस्तों यहां पर देखिए दोस्तों last एक बचता है यह software update करने के बाद में तो definitely आपका problem solve हो जाएगा अभी last एक option है दोस्तों यह आप अपना mobile को reset करना चाहते हैं reset account backup कर लिजेगा और इसके बाद में backup and restore पर चले जाके यहां पर data वगेरा restore कर सकते हैं यह करने के बाद में आपका problem solve हो जाएगा लेकिन यह last option है ठीक है अभी दोस्तों यह कोई technical issue होता है उसी वज़े से आपको problem हो सकता है ठीक है यह last solution है आपको last में करना है ठीक है और दोस्तों यहां पी आपका hardware में कुछ problem होता है सीम का slot वगेरा में कुछ problem होता है उस वज़े से भी आपको problem हो सकता है वो case में तो आपको technician को visit करके आपको mobile दिखाना होगा ठी झाल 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 झाल